हेलो फ्रेंड्स, मैं Vinay Nirbheek. फ्रेंड्स, आपका एक बार फिर से हमारे चैनल पर स्वागत है। फ्रेंड्स, जैसा कि आप लोग लगातार पूछ रहे थे कि RRB group D exam कब से होगा, तो मैंने आप लोग से बोला था कि आप लोग मार्च मान करके चलें, क्योंकि प्रेस कॉन्फ्रेंस में दो दो बार कहा गया था। एक बार कहा गया था आपसे कि अप्रैल फर्स्ट वीक में स्टार्ट होगा और एक बार कहा गया था कि जैसे ही एनटीपीसी का एग्ज़ाम ओवर हो जाएगा आपका ग्रुप डी का एग्ज़ाम स्टार्ट हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, मैंने ये दो बात बातें बोली थी और आप लोग जान भी रहे हैं कि एनटीपीसी का एग्ज़ाम अचानक स्टार्ट हुआ था, जिसके लिए मैं बिल्कुल भी उम्मीद नहीं कर रहा था। मैं आप लोग से रहा था अट्ठाईस सितंबर को एग्ज़ाम नहीं हुआ, लेकिन हो गया था वो एग्ज़ाम। इसलिए मैं आपको इस एग्ज़ाम के लिए बार बार अलर्ट कर रहा हूँ फ्रेंड्स कि आपका एग्ज़ाम मार्च से हो जाएगा। ठीक है, मैं कई बार इस रिलेटेड वीडियो बना चुका हूँ। मैं बोल रहा हूँ आप लोगों को कि मार्च से आपका एग्जाम स्टार्ट हो जाएगा, बट अभी कुछ लोग नहीं मान रहे हैं। कुछ लोग ऐसा लॉजिक दे रहे हैं कि अप्रैल में एसएससी के एग्जाम्स है तो कैसे ग्रुप डी का एग्जाम होगा, जबकि इस पर भी मैं बात कर चुका हूँ, मैं बता चुका हूँ कि चाहे एसएससी का एग्ज़ाम हो, चाहे बैंकिंग का एग्ज़ाम हो, चाहे कोई एग्ज़ाम हो, वो उतना मैनेज हो जाता है जैसे कि अभी एनटीपीसी एग्जाम में मैनेज हो रहा है। कैसे मैनेज हो रहा है, उस दिन क्या हो रहा है, कम कैंडिडेट्स को बुलाया जा रहा है, कुछ कम सेंटर्स लिए जा रहे हैं। और आपको मालूम होगा जैसा बोला जा रहा है कोविड का रूल फॉलो करने के लिए कि एक रूम में क्या होगा कि मतलब कि दो सीट, मतलब दो सीट पे केवल एक ही लोग को बैठाया जाएगा, यानी एक सीट गैप करके बैठाया जाएगा, बट ऐसा कहीं फॉलो नहीं हो रहा है। यानी एग्जाम नॉर्मली अपने हिसाब से नॉर्मली चल ही रहा है जैसा कि हमेशा चलता है। तो फ्रेंड्स, आप लोग फिर से मैं कह रहा हूँ आप लोगों को, आप लोग प्रिपरेशन अपना स्टार्ट कर दें, मार्च को मान करके ही चले, नहीं तो एनटीपीसी की तरह गलतियाँ हो जाएगी तो फिर मेरी जिम्मेदारी नहीं होगी। वहाँ मेरे तरफ से गलती हुई थी, मैंने उस बात को एक्सेप्ट किया था कि हाँ अट्ठाईस नंबर से मैं बोला था एग्जाम नहीं होगा, बट हो गया उसी प्रेस कॉन्फ्रेंस के बेस पे। अब मैं फिर फिर प्रेस कॉन्फ्रेंस को ही अब सब कुछ मान के चल रहा हूँ, इसलिए मैं आप लोग से बार बार कह रहा हूँ कि आपका एग्जाम मार्च में स्टार्ट हो जाएगा। ठीक है, अभी क्या हुआ है, अब नए चेयरमैन जो है सुनीत शर्मा जी, उन्होंने भी बता दिया अब संभावित तिथि कब से एग्जाम होगा। आप लोगों ने देखा था न्यूज़पेपर में लिखा हुआ था कि एग्जाम पंद्रह अप्रैल से हो सकता है, तो मैंने मना किया था फ्रेंड्स कि वो न्यूज़पेपर के पीछे आप लोग मत भागिए, जब सब कुछ प्रेस कॉन्फ्रेंस पे ही हो रहा है, जबकि उसे होना नहीं चाहिए उस बेस पे। सबसे पहले इन्हें ऑफिशियल नोटिस देना चाहिए, बट रेलवे इस बार बिल्कुल अलग कर रहा है, आपको हमेशा सरप्राइज कर दे रहा है। जैसे एक सरप्राइज किया आपको एनटीपीसी एग्जाम में क्या हुआ, बिना किसी नोटिस के डायरेक्ट बोल दिया कि अट्ठाईस नंबर से एग्जाम होगा, तो ग्यारह दिन पहले नोटिस दे दिया था। ऐसा ही ग्रुप डी में भी होने वाला फ्रेंड्स, मैं फिर से आपको अलर्ट कर रहा हूँ, वहाँ गलती हो चुकी है, यहाँ आप गलती ना करें, मैं आपसे यही रिक्वेस्ट करूँगा। ठीक है, भले ही प्रेस कॉन्फ्रेंस को सभी लोग नहीं देखते हैं, बट रेलवे उसी को सब कुछ मान के चल रहा है, जो कि रेलवे को नहीं करना चाहिए। आपको मालूम है करोड़ों लोग फॉर्म अप्लाई किए हुए हैं, चाहे एनटीपीसी की बात करें चाहे ग्रुप डी की बात करें। अभी एनटीपीसी में क्या है, एक करोड़ छब्बीस लाख फॉर्म पड़े हुए हैं और ग्रुप डी में एक करोड़ नवासी लाख फॉर्म पड़े हुए हैं। लेकिन ये लोग क्या कर रहे हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंस के माध्यम से हर एक बातें बता रहे हैं। प्रेस कॉन्फ्रेंस कितने लोग देख रहे हैं, लगभग तीस पैंतीस हज़ार देख ले रहे हैं, मैक्सिमम पचास हज़ार कह सकते देख ले रहे हैं। तो वो क्या है, वो उसके मैं कहूँ तो पाँच परसेंट भी नहीं है देखा जाए तो, ठीक है। लेकिन फिर भी ये लोग क्या कर रहे हैं, उसी को सब कुछ बेस बना ले रहे हैं। यानी पाँच परसेंट जितने कैंडिडेट्स अप्लाई किए उसके पाँच परसेंट भी नहीं है जिन तक ये इन्फॉर्मेशन पहुंच पा रही है कि हाँ प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये बताया गया है। ठीक है, तो अब इस पर हम लंबा नहीं खींचेंगे, हम आज की बात करते हैं कि न्यूज़ में क्या आया है कि रेलवे चेयरमैन ने ग्रुप डी परीक्षा का कौन सा संभावित तिथि बता दिया है, क्या मैं जो लगातार बोल रहा था वही है या फिर कुछ और है। ठीक है, तो पहले हम न्यूज़ देख लेते हैं फ्रेंड्स।
तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ क्या लिखा हुआ है, RRB group D exam date, RRB RRB group D परीक्षा मार्च में संभव, एक लाख से ज़्यादा पदों पर होगी भर्ती। तो फ्रेंड्स आपको मालूम होगा, मैं लगातार आप लोग को बोल रहा हूँ, अभी मैं फिर बोला हूँ कि मैक्सिमम लोग बोल रहे हैं अप्रैल में स्टार्ट होगा और अप्रैल में भी नहीं हो पाएगा, अट्ठाईस अप्रैल से होगा, उनतीस अप्रैल से होगा, क्योंकि बीच में S S C C H S L के एग्जाम है और सी जी एल के एग्जाम है। तो मैं फिर फ्रेंड्स वही बता रहा हूँ कि उससे आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि वो सेंटर मैनेज कर लेते हैं और एस एस सी के एग्जाम लंबे नहीं चलते हैं, उनके बीच बीच में गैप भी होते हैं, वो मैक्सिमम क्या होते हैं सात से आठ दिन चलते हैं। और रेलवे भी बीच में गैप रख रहा है, आप देख रहे हैं अभी चौबीस जनवरी को गैप था, छब्बीस जनवरी को गैप था, तो मान लीजिए छब्बीस जनवरी किसी का एग्जाम नहीं हो सकता है क्योंकि वो नेशनल हॉलीडे था, लेकिन चौबीस जनवरी का एग्जाम अगर कोई रखना चाहता तो रख सकता था, ठीक है। अभी आज देखिए एस बी आई का एग्जाम हुआ है, मेंस हुआ S B I P O mains का, लेकिन फिर भी रेलवे का एग्जाम चल ही रहा है। तो आपको इससे परेशान होने की ज़रूरत नहीं है कि क्या होगा कैसे होगा, वो रेलवे का काम है, आपका काम नहीं है। हाँ, यहाँ पर अगर हम बात करें टेंडर का, तो अभी टेंडर फाइनलाइज नहीं हुआ है, मैं आपको न्यूज़ में दिखा रहा हूँ। ये भी रेलवे का प्रॉब्लम है, आपका प्रॉब्लम नहीं है। अगर रेलवे कह रहा है मार्च स्टार्ट होगा तो हमें मानना पड़ेगा कि मार्च एग्जाम स्टार्ट होगा, ठीक है। ये एन डी टी वी का न्यूज़ है, आप देख सकते हैं नीचे लिखा हुआ है add N D T V India to home screen, ठीक है। तो आगे देखते हैं डिटेल में क्या लिखा हुआ है। खास बातें, आरआरबी ग्रुप डी परीक्षा मार्च में आयोजित की जा सकती है। ग्रुप डी के तहत एक लाख से ज़्यादा पदों पर भर्ती होगी। परीक्षा से चार दिन पहले एग्ज़ाम का एडमिट कार्ड जारी होगा, ये सभी लोग जानते हैं। और दस दिन पहले आपका इंटीमेशन देंगे, जिसका जिस फेज में रहेगा, यहाँ भी फेज वाइज एग्जाम कराया जाएगा। एनटीपीसी में पाँच फेज हुआ है और अगर एनटीपीसी के ही तरह एग्जाम हुआ तो ग्रुप डी में आपका सात से आठ फेज हो सकता है, क्योंकि एनटीपीसी में एक करोड़ छब्बीस लाख लाख हैं कैंडिडेट्स, तो लगभग पच्चीस लाख के आसपास बुलाया जा रहा है। तो अगर इसी रेशियो में बुलाया जाए, इसी एवरेज बुलाया जाए तो ग्रुप डी के एक पॉइंट नवासी हैं, यानी एट एक करोड़ नवासी लाख हैं, तो यहाँ पे क्या हो सकता है, सात से आठ फेज हो सकते हैं। तो आगे देख लेते हैं न्यूज़ में क्या लिखा हुआ है डिटेल में। तो New Delhi, RRB group D exam date, railway भर्ती बोर्ड आने वाले दिनों में group D RRB group D की परीक्षा की तारीखें जारी कर सकता है। ग्रुप डी परीक्षा के तहत एक लाख से ज़्यादा पदों पर भर्तियां की जाएगी। रेलवे भर्ती बोर्ड, रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड के एक वरिष्ठ अधिकारी ने एनडीटीवी से बातचीत में कहा, रेलवे अभी परीक्षा कराने के लिए एजेंसी की नियुक्ति पर काम कर रहा है। एजेंसी की नियुक्ति अभी पूरी नहीं हो पाई है, लेकिन जल्द ही एजेंसी की नियुक्ति का काम पूरा कर लिया जाएगा। यहाँ पे अभी तक ये लिखा हुआ है फ्रेंड्स, यानी कि आप समझ सकते हैं रेलवे दोनों बातें कर रहा है कि हम मार्च में एग्ज़ाम भी कराएंगे, हमारी एजेंसी अभी डिसाइड भी नहीं हुई है। लेकिन मैं फिर भी आपसे कहूँगा कि आप लोग प्रिपरेशन स्टार्ट कर दें इसको मान करके, क्योंकि एनटीपीसी में भी ऐसा ही कन्फ्यूज़न हुआ था। एक तरफ बोला जा रहा था कि अट्ठाईस दिसंबर से एग्ज़ाम होगा और एक तरफ से बोला जा रहा था अभी हम इस पर काम कर रहे हैं, इस पर प्रिपरेशन कर रहे हैं। और वहाँ पर आपने देखा था क्या हुआ था कि ये लोग बोले थे स्पेशल ट्रेन चलाएंगे, बट कोई स्पेशल ट्रेन नहीं चला एग्ज़ाम के लिए। जबकि क्या हुआ, जो पहले ट्रेन चल रही थी उन्हीं का नाम रख दिया गया एग्जाम स्पेशल, बाकी कुछ नहीं किया गया। ये लोग केवल नाम बदलने के अलावा और कुछ नहीं कर सकते हैं।
अभी क्या था, जब कोरोना आया तो उसी ट्रेन को कोविड स्पेशल नाम रख दिए, ठीक है, और उसका किराया बढ़ा दिए। और फिर उसके बाद क्या हुआ, जब एग्जाम शुरू हुए तो उसी ट्रेन में से कुछ ट्रेन का नाम एग्जाम स्पेशल रख दिए। बाकी कुछ नहीं है, कहीं कोई नई ट्रेन स्टार्ट नहीं हुई है, सब कम ट्रेन है, पहले कंपेरिजन बहुत कम ट्रेन है और किराया एक्स्ट्रा ही लग रहे हैं, ठीक है। कैंडिडेट्स को कोई छूट नहीं मिल रहा है, केवल एस सी एस टी को ट्रेवल पास मिल जा रहा है, लेकिन जनरल ओबीसी का अभी वही हाल है, किराया बहुत ज़्यादा देना पड़ रहा है, ठीक है। तो फ्रेंड्स मैं कहूँगा आप प्रिपरेशन करिए इसका और भूल जाइए कि ऑफिशियल नोटिस आया कि नहीं आया, क्योंकि एनटीपीसी में धोखा हो चुका है तो यहाँ धोखा नहीं होना चाहिए। मैं आपसे यही कहूँगा, बार बार अपील करूँगा। और प्रिपरेशन के लिए स्ट्रेटजी मैंने आपको दे चुका है पहले ही, मैं बोल चुका हूँ। यहाँ पे क्या है, आपका जीके का पोर्शन थोड़ा कम रहने वाला, साइंस अधिक रहने वाला है, क्योंकि आप यहाँ पे जा रहे हैं साइंस जान रहे, साइंस यहाँ पे एज ए सब्जेक्ट आने वाला है। एनटीपीसी में क्या साइंस एज ए सब्जेक्ट नहीं था, वो जीके का ही, जीए का ही पार्ट था। तो यहाँ पे क्या होने वाला पैटर्न फ्रेंड्स मैं आपको बता चुका, फिर बता दे रहा हूँ। मैथ्स के 25 क्वेश्चंस रहने वाले हैं, साइंस के 25 क्वेश्चंस रहने वाले हैं, रीजनिंग के 30 क्वेश्चंस रहने वाले हैं और जीए के यानी जीके जिसे कहते हैं उसके 20 क्वेश्चंस रहने वाले हैं। 20 में 10 क्या होता है, करंट अफेयर्स हो जाता है, यानी केवल 10 बचा जो स्टैटिक वगैरह रहते हैं। तो मैं फिर कह रहा हूँ आपको इसमें जीके के पीछे ज़्यादा नहीं ज़्यादा नहीं पढ़ना है, केवल करंट अफेयर्स देखना है और साइंस देखना है। और मैथ्स रीजनिंग तो लगभग जिसका प्रिपेयर रहता है वो रहता ही है, ठीक है। नया बहुत कम लोग मैथ्स को प्रिपेयर कर पाते हैं, क्योंकि जो मैथ्स रीजनिंग से एक बार डर जाते हैं वो डर जाते हैं, वो नहीं कर पाते, बहुत कोशिश करते हैं तभी हो पाता है। तो मैथ्स रीजनिंग जिसका स्ट्रांग है उसका ग्रुप डी हंड्रेड परसेंट हो जाएगा, भले एनटीपीसी हो पाए चाहे ना हो पाए। क्यों? क्योंकि मैथ्स रीजनिंग वालों का साइंस भी ऑलमोस्ट स्ट्रांग होता ही होता है, क्योंकि जो मैथ्स पढ़ता है वो साइंस पढ़ता ही पढ़ता है, ये कॉमन सी बात है, ठीक है। तो मैं आपसे कहूँगा फ्रेंड्स आप लोग प्रिपरेशन करें और साइंस पे, मैथ्स पे, रीजनिंग पे अधिक फोकस करें और प्लस करंट अफेयर्स भी देखते रहें। आपको स्टैटिक जीके के पीछे ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो ये फ्रेंड्स आपका न्यूज़ था आज का, ठीक। आप आप यहाँ से देख सकते हैं कि एग्ज़ाम मार्च में कराने की बात की जा रही है। अगर इसके बाद भी आप सोचते हैं कि एग्ज़ाम अभी नहीं होगा, ये लॉजिक देंगे वो लॉजिक देंगे, तो फिर आप अपने पैर पे खुद कुल्हाड़ी मार लेंगे, क्योंकि अगर आप इसमें नौकरी नहीं पाएंगे तो फिर पछताएंगे बाद में, क्योंकि ऐसा मौका बार बार नहीं आने वाला है। इस बार एक लाख तीन हज़ार पद है, जबकि नॉर्मली क्या होता है बीस हज़ार, पच्चीस हज़ार, पचास हज़ार पद आते हैं, तो मतलब बहुत बड़ी वैकेंसी इस बार है फ्रेंड्स। इस बार आपको हर हाल में इसमें नौकरी ले करके ही रहना है। मैंने आपको बता चुका है सब कुछ, प्रिपरेशन स्ट्रेटजी वगैरह कैसे आपको क्या करना है। इसमें जानते ही नहीं कितनी स्टेज होता है, पहले रिटन होता है, फिर फिजिकल होता है, फिर डीवी प्लस मेडिकल होता है। जिस दिन आपका डीवी होता है उस दिन भी आप मेडिकल करा सकते हैं, उसके अगले दिन भी आप मेडिकल करा सकते हैं, ये प्रोसेस होता है। वैसे मैं मेडिकल का प्रोसेस अलग से बताने वाला हूँ, उसमें क्या कैसे होता है, डीवी में क्या कैसे होता है, मैं सब कुछ बताने वाला हूँ। उसके लिए आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है। अभी आप लोग रिटन एग्जाम पर फोकस करें और जिनका रिटन एग्जाम निकल जाता है वो फिजिकल की तैयारी में लग जाए। फिजिकल में भी दो तरीके के फिजिकल होता है। पहले क्या होता है, आपको सबसे पहले आपको जाना होगा और एक बोरा लेना होगा जिसमें 35 किलो वेट होता है, उसे उठा करके आपको 100 मीटर चलना होगा, दो मिनट के भीतर उस 100 मीटर के डिस्टेंस को कवर करना होगा। फिर उसके तुरंत बाद आपको क्या करना होगा, आपको चार मिनट पंद्रह सेकंड के अंदर एक किलोमीटर का दौड़ लगाना होगा, यानी एक किलोमीटर आपको कवर करना होगा चार मिनट पंद्रह सेकंड के अंदर। मैं जब किया था तो मेरा लगा था तीन मिनट चौवन सेकंड, पिछली वैकेंसी में बात कर रहा हूँ।
और दो हज़ार अठारह वाली वैकेंसी में। और वेट वाले में टाइम नहीं शो किया गया था, बस बोला गया था आप पास हो गए, आप जाइए दौड़ के लिए, तो उसमें टाइमिंग नहीं बताया गया मैं कितने टाइम में कवर किया था। ठीक है, पैंतीस के जी वेट और जो सौ मीटर था जो दो मिनट में कवर करना था, तो मुझे लगता है वो एक मिनट कुछ सेकंड में कवर किया था। उसमें दौड़ना नहीं पड़ता, उसमें नॉर्मली आप चल के भी कवर कर सकते हैं क्योंकि सौ मीटर बहुत ज़्यादा दूर नहीं होता है और दो मिनट काफ़ी होता है। ठीक है फ्रेंड्स, तो मैं आपसे यही कहूँगा कि आप लोग प्रिपरेशन में अब भी लग जाएँ। तो अभी के लिए बस इतना ही फ्रेंड्स, थैंक यू, जय हिंद, जय भारत।